तो दोस्तों आज है 30 अगस्त और आज जिस प्रकार से बुल्स ने बेयर्स को पीटा है वो अपने आप में देखना बहुत ज़्यादा काबिल तारीफ़ था कि जिस प्रकार का आज Nifty Sensex के अंदर मूव आता हुआ देखने को मिला, it's unbelievable. और इससे फिर वापस से वो बात सही बैठती है कि बाज़ार के अंदर गिरावट तो टेम्पररी है, लेकिन जो तेज़ी है वो परमानेंट आपको बढ़िया देखने को मिलेगी। और आज दोस्तों यहाँ पर जितना हम कल गिरते हुए देखने को मिले थे उसके मुकाबले में जो आज तेज़ी होती हुई देखने को मिले, सब कुछ कहते ना फिट्टुस हो गया, उससे ज़्यादा बढ़ गई तेज़ी, वो डेफिनेटली दोस्तों आज होता हुआ देखने को मिला है। आज जिस प्रकार का Nifty दोस्तों मूव दिखाता हुआ देखने को मिला वो इसीलिए इंटरेस्टिंग था because एक दिन में 450 पॉइंट प्लस Nifty दोस्तों बढ़ना ये आम बात नहीं होती है। बहुत कम, या फिर मैं कह सकता हूँ एक बहुत कम इंस्टेंस आपको याद होगा जब Nifty ने इतनी बड़ी तेज़ी करके दिखाई थी। और आज दोस्तों बिल्कुल हर जगह जो निशान था वो था green. All stocks, all Sensex stocks are trading in green and definitely friends यही तो हमारे मार्केट्स की खासियत है, हमारे इंडियन इकोनॉमी की खासियत है, क्योंकि हमारे इंडियन इकोनॉमी में कह सकते हैं कि जिस प्रकार का भी बूस्ट मिलता हुआ देखने को मिल रहा है वो डेफिनेटली अब स्क्रीन्स पर भी हमारे आ रहा है। आज बाजार ने 17,760 पे देखिए क्लोजिंग दी है, 446 पॉइंट Nifty बढ़ा है, 2.58% की तेज़ी आपको देखने को मिली है। अब हमारा मार्केट खुलते हुए देखने को मिलेंगे फर्स्ट ऑफ सितंबर को। कल थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त है, तो कल दोस्तों यहाँ पे गणेश चतुर्थी, सबसे पहले तो आप सबको गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। और कल जो आपको यहाँ पे गणेश चतुर्थी आने वाली है उसकी पहले से ही, एंड उसके कारण हमारे मार्केट्स के अंदर कल आपको एक हॉलीडे रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली आज गणेश चतुर्थी से एक दिन पहले बाजार ने बिल्कुल यहाँ पर कह सकते हैं कि सब कुछ मंगलमयी होता हुआ देखने को मिला एंड बहुत बढ़िया Nifty के अंदर आज मूवमेंट आता हुआ देखने को मिला। एंड कह सकते हैं कि देखिए जो शुरुआत होती हुई देखने को मिल रही है नई सीरीज सितंबर सीरीज़ की, वो अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है, अपने आप में बहुत शानदार है। और इसीलिए दोस्तों आज हम बात तो करेंगे ही Nifty के बारे में, लेकिन कुछ ऐसे तीन सेक्टर्स के ऊपर बात करने वाले हैं, तीन सेक्टर्स के तीन स्पेसिफिक स्टॉक्स के ऊपर हम दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे जो, जो आपको डेफिनेटली दोस्तों हो सकता है कि इस महीने यानी इस सितंबर की सीरीज़ के अंदर, याद रखिएगा सितंबर की सीरीज़ बड़ी है, टोटल 5 वीक्स आपको देखिए यहाँ पे, अ, जो मार्केट है वो इस सितंबर सीरीज़ में वर्क करता हुआ देखने को मिलेगा। मोस्टली 4 हफ्तों में तो देखिए बाजार का जो एक सीरीज़ होता है वो ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो सितंबर का मंथ है वो डेफिनेटली इस प्रकार से दोस्तों रहता है कि 5 वीक का जो सीरीज़ आपको पूरा बनता हुआ देखने को मिलता है। तो चलिए हम बात करते हैं पहले सेक्टर के बारे में, Nifty के टारगेट्स के बारे में आखिरी में बात करेंगे। तो देखिए जो पहला सेक्टर मुझे लगता है कि बढ़िया करना चाहिए because बहुत अंडर परफॉर्मेंस हमने देख ली है। लास्ट 6 महीने के अंदर 3.29% आपको ये नीचे चलता हुआ देखने को मिल रहा है। Nifty मेटल पहला सेक्टर होगा जो मुझे लगता है कि बढ़िया कर सकता है। 5934 अगर आज आप देखेंगे 122 पॉइंट चढ़ता हुआ देखने को मिला, 2% की दमदार आपको मूव आता हुआ देखने को मिला। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि Nifty मेटल के अंदर दोस्तों आपको यहाँ पर बड़ी तेज़ी बनती हुई देखने को मिल सकती है इस पूरी सीरीज़ के अंदर।
सी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि Nifty मेटल्स यहाँ पे अगर आप देखेंगे अभी भी अपने बावन हफ्तों के हाई से यहाँ पर जो नीचे ट्रेड कर रहा है, यही तो अपॉर्चुनिटी है। और इसमें दोस्तों एक स्पेसिफिक स्टॉक की अगर मैं बात करूँ, और जिसमें दोस्तों मेरी स्पेसिफिक पिक है वो है नालको। अब नालको क्यों? तो दोस्तों नालको अगर आप देखेंगे तो बहुत अंडर परफॉर्म किया है। लास्ट एक महीने में मात्र 1.83% की तेज़ी आई है। लास्ट छः महीने में आपको देखने को मिलेगा रिटर्न्स बिल्कुल नहीं है। लेकिन इसके अगर आप फाइनेंशियल्स पर नजर डालेंगे तो एक बात आपको साफ साफ देखने को मिल रही है कि नंबर्स जो है वो बढ़िया ही आ रहे हैं। एज सच कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात आपको देखने को नहीं मिल रही है। कंपनी के नंबर्स दोस्तों अगर ठीक आते हुए देखने को मिल रहे हैं तो डेफिनेटली देखिए यहाँ पर कंपनी बढ़िया करनी चाहिए। क्वार्टर ऑन क्वार्टर डेफिनेटली थोड़ा सा पेन आता हुआ देखने को मिला, बट वाई वाई कंपनी ने बढ़िया किया। तो मुझे लगता है कि नालको बहुत पिट चुका है एंड नालको और टाटा स्टील इन दोनों में से एक स्टॉक पिक करना था। टाटा स्टील भी आप चाहे तो डेफिनेटली बाय कर सकते हैं, बट नालको मुझे लगता है कि बढ़िया करना चाहिए। तो नालको में डेफिनेटली यहाँ पर मुझे लगता है कि आपको नज़र रखनी चाहिए विद अ व्यू कि ये स्टॉक यहाँ से 95 से लगाकर 100 रुपीज़ का होता हुआ देखने को मिलेगा। अगला दोस्तों जो सेक्टर है वो है Nifty ऑटो। Nifty ऑटो को पिक करने का सबसे बड़ा रीज़न है फेस्टिव सीजन, याद रखिएगा ये बात। अब दोस्तों फेस्टिव सीजन की शुरुआत होती हुई देखने को मिलने वाली है और फेस्टिव सीजन में आप सबको पता ही है कि जिस प्रकार से गाड़ियाँ बिकती है वो अपने आप में देखिए इनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टाइम होता है। Nifty ऑटो लास्ट एक महीने में, लास्ट छः महीने में जिस प्रकार की बढ़िया बढ़ोतरी दिखाता हुआ देखने को मिला है, ये ज़रूर कह सकता हूँ कि Nifty ऑटो का ये साल रहता हुआ देखने को मिला है। और Nifty ऑटो यहाँ पर रुकने को तैयार नहीं है, यहाँ पर थकने को तैयार नहीं है। और अब ये भी कह सकते हैं कि Nifty ऑटो के अंदर बहुत जल्द नया बावन हफ्तों का हाई भी लगता हुआ देखने को मिलेगा। तेरह हज़ार तीन सौ छत्तीस का है, तेरह हज़ार दो सौ सत्रह पे अभी आज ट्रेड कर रहा है। और इसमें दोस्तों जो सबसे अच्छे पिक मुझे लगता है कि होती हुई देखने को मिलेगी वो है, और जो इसके अंदर दोस्तों पिक है वो है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के ऊपर अब आपको ध्यान रखना चाहिए, ये उड़ान भरने के लिए तैयार है। यह एकमात्र ऐसा स्टॉक मुझे लग रहा है जो बढ़ नहीं पा रहा था, यानी अपने बावन हफ्तों से अभी भी आपको काफ़ी दूर देखने को मिलता है। पाँच सौ छत्तीस रुपये के आसपास का बावन हफ्तों का ही है, चार सौ सत्तर पे ट्रेड कर रहा है। बाकी अगर आप स्टॉक देखेंगे M N M, Ashok Leyland, यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है, जो बाकी कंपनीज है वो बढ़िया कर रही है। ऑलमोस्ट हर एक स्टॉक, बजाज ऑटो ले लीजिए, फोर्स मोटर ले लीजिए, यहाँ पे अतुल ऑटो ले लीजिए, सब बढ़िया करते हुए देखने को मिल रहे हैं। टाटा मोटर्स भी दोस्तों बढ़िया किया है, ऐसा नहीं कि बढ़िया नहीं किया है। लास्ट एक महीने में ज़रूर 1.84% गिरा है, लेकिन लास्ट सिक्स मंथ्स में आप कह सकते हैं कि 6% बढ़ा है ये भी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो तेज़ी बाकी स्टॉक्स में देखने को मिली है उतनी तेज़ी टाटा मोटर्स में देखने को नहीं मिली है। एंड I think अब टाटा मोटर्स बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिलने वाला है। याद रखिएगा मंडे तो बहुत माफ़ करेगा, मंडे क्या, जब हम मार्केट्स खुलते हुए देखने को मिलने वाले हैं यहाँ पे फर्स्ट को, तो फर्स्ट तारीख को आपको देखने को मिलेगा कि ऑटो सेल्स के आंकड़े आते हुए देखने को मिलेंगे। फर्स्ट ऑफ सितंबर को ऑटो सेल्स के मंथली जो आंकड़े होते हैं वो आते हुए देखने को मिलेंगे एंड यहाँ पर नंबर्स बढ़िया ही आने वाले हैं। और इस महीने से आप देखिएगा कि जो गाड़ी बिक्री है वो और ज़्यादा ज़्यादा होती हुई देखने को मिलेगी। तो डेफिनेटली ऑटो सेल्स के आंकड़े के कारण Nifty ऑटो भी एक आपको काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहता हुआ देखने को मिलने वाला है। लेकिन टाटा मोटर्स डेफिनेटली दोस्तों एक पिक रहेगी जो मुझे लगता है कि 530 से 550 की रेंज में जाने की इस महीने के अंदर दमखम रखती है। आखिरी सेक्टर के ऊपर बात करते फिर बात करेंगे Nifty के ऊपर।
एंड दोस्तों जो आखिरी यहाँ पर इंडेक्स है वो है Nifty पीएसयू बैंक इंडेक्स। मैं Nifty पीएसयू बैंक इंडेक्स पे मुझे लगता है कि पीएसयू बैंकिंग पे आपको बहुत बुलिश रहना चाहिए। प्राइवेट बैंक तो दोस्तों बड़ी बढ़िया करते हुए देखने को मिलते ही है, बट Nifty पीएसयू मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया करने वाला है। 3003 का आज लेवल छू चुका है, 76 पॉइंट बढ़ा था, 2.6% की तेज़ी आती हुई देखने को मिली। और ये भी दोस्तों अब मात्र 100 पॉइंट अपने बावन हफ्तों के हाई से पीछे है। इसके अंदर भी 100 पॉइंट जैसे ही थ्री वन थ्री थ्री हो जाएगा वैसे ही देखिए फिफ्टी टू वीक हाई को पार कर लेगा। बट Nifty पीएसयू बैंक क्यों बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा? Because जो बैंकिंग के दोस्तों डिपॉजिट बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो क्रेडिट ग्रोथ बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, जो यहाँ पर कंपनीज, जो बैंकिंग कंपनीज है जो बढ़िया करती हुई देखने को मिल रही है, भले वो बैंक ऑफ बड़ौदा आपको देखने को मिले, भले वो एसबीआई देखने को मिले, भले कैनरा बैंक देखने को मिले। ज़रूर कुछ कंपनीज है जैसे पीएनबी हो गई जो बढ़िया नहीं कर पाई, बट मुझे लगता है कि अब धीरे धीरे करके अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती हुई देखने को मिलेगी। तो इसके अंदर जो पर्टिकुलर स्टॉक मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा बढ़िया हो सकता है, तो डेफिनेटली आप सोच रहे होंगे कि एसबीआई क्यों नहीं। एसबीआई एक स्टॉक है जो हमेशा बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा, तो एसबीआई तो डेफिनेटली पिक रहेगा ही रहेगा। लेकिन कैनरा बैंक मुझे लगता है कि पर्टिकुलरली बहुत आउट परफॉर्म करेगा। एक महीने में सात परसेंट की तेज़ी, छः महीने में बारह परसेंट की तेज़ी, साल की शुरुआत से अट्ठारह परसेंट की तेज़ी और एक साल में करीबन बावन परसेंट के रिटर्न। बावन हफ्तों का हाई आपको देखने को मिलेगा तो टू सेवेंटी टू रुपीज़ का है, लेकिन ये बहुत जल्दी इस लेवल को टच करने वाला है। एंड कैनरा बैंक के ऊपर नज़र रखिए because ये स्टॉक जो है वो आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिलना चाहिए और मुझे लगता है कि दो सौ पचहत्तर से दो सौ नब्बे रुपये के लक्ष्य यहाँ पर बनते हुए देखने को मिलने चाहिए इस सीरीज़ के अंदर। तो बिल्कुल इसके ऊपर भी आप नज़र रख सकते हैं। एक बात इंपॉर्टेंट है कि ये जो भी देखिए मैंने स्टॉक्स बताए वो डेफिनेटली अपने यहाँ पर विवेक से बताएं, तो आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार कंसल्ट करिएगा। अब बात करते हैं Nifty के ऊपर। सो फ्रेंड्स देखिए Nifty सत्रह हज़ार सात सौ साठ पे बंद हुआ है। मान के चलिए Nifty के अंदर, क्योंकि कल हम मार्केट्स बंद है तो हमको दो दिन का रिएक्शन फर्स्ट ऑफ सितंबर को देना होगा। तो कल का मार्केट I think आज का मार्केट तो डाउ बहुत बड़ा रहने वाला है। तो मार्केट्स मुझे लगता है कि बहुत पॉजिटिव टोन पे है, जितना नेगेटिव आना था वो आ चुका, मार्केट गिरना था वो गिर चुका। आज की रिकवरी साफ-साफ बताती है कि अब फेड के बयान का भी कोई बड़ा असर नहीं होने वाला है। भले आता हुआ देखने को मिले, जाता हुआ देखने को मिले, मार्केट्स को जिस पेस पे बढ़ना है वो बढ़ के रहेगा। तो Nifty के अंदर मुझे लगता है कि सत्रह हज़ार सात सौ पचास जिस प्रकार से आज ऊपर बंद हुए, ये आप मान के चलिए सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर के ऊपर तो एक ब्रेकआउट है ही है, लेकिन हम अट्ठारह हज़ार की तरफ बिल्कुल अब जाने वाले हैं। अट्ठारह हज़ार मुझे लगता है कि मान के चलिए it's a time of four to six days जब हम एटीन थाउजेंड का लेवल बिल्कुल स्क्रीन पे देख लेंगे, उससे पहले भी देख ले तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो बिल्कुल Nifty के अंदर बने रहिए। अगर, अ, मतलब इन द सेंस कि देखिए यहाँ पर स्टॉक्स स्पेसिफिक भी अगर आप रहते हैं, स्टॉक्स बढ़िया स्टॉक्स भी पिक करते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंपनीज जो है वो दोस्तों यहाँ पर बहुत बढ़िया कर रही है। व्यू बनाइए लॉन्ग टर्म का, यहाँ से आप कम से कम बनाइए अगली दिवाली तक का, मुझे लगता है कि बहुत बेहतरीन मार्केट रहने वाला है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। आपका क्या मानना है Nifty के ऊपर कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends watching this video.